नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 के लिए देश भर से चयनित शिक्षकों की सूची जारी की है, जिसमें बिहार के शिक्षक हरिदास शर्मा और शिक्षिका चंदना दत्ता का नाम शामिल है। और 5 सितंबर को शिक्षा के क्षेत्र में अहम और उत्कृष्ट योगदान देने वाले इन दोनों शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से नवाजा जाएगा। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद खुद शिक्षक दिवस के अवसर पर इन्हें नेशनल टीचर अवार्ड से सम्मानित करेंगे। बिहार के मधुबनी जिले की चंदा चंदना दत्ता और रामनाथ कोविंद सम्मानित करेंगे। और वहीं आपको बता दें, चौवालीस शिक्षकों का चयनित हुआ है। राष्ट्रपति सम्मान शिक्षा पुरस्कार के लिए अड़तीस राज्यों से बहत्तर शिक्षकों ने प्रेजेंटेशन में हिस्सा लिया था, जिसमें कैमूर के टीचर हरिदास शर्मा भी शामिल थे और बिहार से छह शिक्षक ऑनलाइन प्रेजेंटेशन के लिए चयनित किए गए। और साल 2019 में शिक्षक दिवस के मौके पर बेस्ट टीचर अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। और रामगढ़ प्रखंड के गोडसरा गाँव निवासी हरिदास शर्मा शुरू से ही शिक्षा के क्षेत्र में मिसाल बने हुए हैं। विद्यालय में अनुशासन और बेहतरीन शिक्षा के साथ साथ पर्यावरण संरक्षण पर उनका जोर रहता है। और यही नहीं, उन्होंने अपने वेतन से बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई और पढ़ाई से जोड़ने के लिए टीवी खरीदा और खुद स्कूल परिसर को दीवारों को अपने हाथों से चित्रकारी कर सजाया था। जम्मू कश्मीर के अवंतीपोरा के पंपोर इलाके में आज सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ हुई और इस मुठभेड़ में इस मुठभेड़ में करीब सुरक्षा बलों ने एक आतंकी को मार गिराया है और इसमें जम्मू कश्मीर पुलिस ने जानकारी दी है कि कि सुरक्षा बलों ने सुरक्षा बलों ने फिलहाल पूरे इलाके की घेराबंदी कर ली और मुठभेड़ अभी भी जारी है। पुलिस अधिकारियों ने कहा कि हमें पंपोर इलाके में कुछ आतंकियों के छुपे होने की खबर मिली थी। इसके बाद जब हमारे जवान इलाके में सर्च ऑपरेशन करने गए तो आतंकियों ने उनके ऊपर गोलीबारी की और जवाबी कार्रवाई में जब सुरक्षा बलों ने गोली चलाई तो उसमें एक आतंकी मारा गया है। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में आज आतंकियों ने अपनी पार्टी के नेता गुलाम हसन लोन की गोली मारकर हत्या कर दी और लोन पर देवसर में आतंकियों ने उन्हें गोली मारी है। इसके बाद उन्हें नजदीकी अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। और लोन चार महीने पहले पीडीपी से इस्तीफा देकर अपनी पार्टी में शामिल हुए थे। जम्मू कश्मीर पुलिस ने हत्या की पुष्टि करते हुए कहा कि मामला दर्ज कर लिया गया है और जांच भी शुरू कर दी गई। गुलाम हसन लोन की हत्या की राजनीतिक दलों ने निंदा भी की है और जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी की अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने कहा कि दुर्भाग्य से कश्मीर में राजनीतिक हत्याओं का सिलसिला नहीं थम रहा है। अपनी पार्टी के नेता गुलाम हसन लोन की हत्या की घोर निंदा करते हुए शोक परिवार के प्रति मेरी गहरी संवेदना है।
यूपी की जेलों में बंदी डेढ़ साल बाद फिर अपने परिजनों से मुलाकात कर सकेंगे। कोरोना संक्रमण के कारण अपनों से मुलाकात को बंद कर दिया गया था। अब जेल में बंदी अपनों से फिर से मुलाकात करने के लिए उत्सुक है। इस दौरान कोरोना नियमों का पूरा पालन कराया जाएगा। हालाँकि कोरोना के चलते लगी पाबंदी में ढील देते हुए नियमों के साथ मुलाकात की छूट दी गई, लेकिन मुलाकात करने के लिए शर्तों को भी लागू किया गया है। बंदी से मुलाकात करने आने वाले प्रत्येक परिजन के पास आधार कार्ड और अन्य कोई एक पहचान पत्र की हो, कॉपी होना चाहिए और बहत्तर घंटे के अंदर की केवल आरटीपीसीआर रिपोर्ट नेगेटिव कॉपी भी होनी चाहिए और इन दोनों अनिवार्य रूप से होने पर ही मुलाकात एप्लीकेशन को स्वीकार किया जाएगा। और जेल अधीक्षक ने बताया कि मुलाकात फेस कवर लगाकर सोशल डिस्टेंसिंग और कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए बंदी से परिजनों का मुलाकात कर सकेंगे। झारखंड के चतरा जिले की पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने सिमरिया थाना क्षेत्र के बवाडिया जंगल से 30 पुलिसकर्मियों की हत्या में शामिल खूंखार नक्सली रमेश गंजू उर्फ आजाद को बीते दिन गिरफ्तार कर लिया। झारखंड पुलिस के प्रवक्ता और पुलिस महानिरीक्षक एबी होमकार ने बताया कि एक गुप्त सूचना के आधार पर चतरा के सिमरिया थाना क्षेत्र में बवाडिया जंगल में कार्रवाई की गई और इस दौरान पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की एक सौ अट्ठानवे बटालियन ने खूंखार माओवादी रमेश आजादी को आजाद को गिरफ्तार कर लिया। साथ ही उन्होंने आगे बताया कि गिरफ्तारी नक्सली कमांडर पर झारखंड और बिहार में 45 से अधिक मामले दर्ज है और उस पर राज्य पुलिस ने 15 लाख रुपए का इनाम भी घोषित कर रखा था। और वहीं पुलिस ने गिरफ्तार नक्सली के पास से डेढ़ लाख रुपए नकदी भी बरामद किया है। और उन्होंने बताया कि गिरफ्तार नक्सली ने 30 से अधिक पुलिसकर्मियों और अनेक ग्रामीणों की हत्या की है। पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हुई हिंसा के दौरान महिलाओं के खिलाफ अपराध और हत्या के मामलों की जांच के लिए सीबीआई ने संयुक्त निदेशक के नेतृत्व में चार टीमों का गठन किया है। और सूत्रों ने बताया कि पूरी जांच की निगरानी अतिरिक्त निदेशक रैंक के एक अधिकारी द्वारा की जाएगी। और उन्होंने आगे बताया कि प्रत्येक टीम में सात सदस्य होंगे, जिनमें एक उप महानिरीक्षक और तीन पुलिस अधीक्षक शामिल होंगे। केंद्रीय एजेंसी का एक कदम कलकत्ता हाईकोर्ट के पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद की हिंसा के दौरान महिलाओं के खिलाफ कथित अपराधों और हत्याओं की सीबीआई जांच के आदेशों के कुछ घंटों बाद आया। इसी साल हुए राज्य विधानसभा चुनावों के बाद कथित हिंसा की घटनाओं की स्वतंत्र जांच के अनुरोध वाली जनहित याचिकाओं पर सर्वसम्मति से फैसला सुनाते हुए पाँच न्यायाधीशों की पीठ ने अन्य सभी मामलों की जांच के लिए एक एसआईटी के गठन का भी आदेश दिया है। और वहीं बीजेपी इसे पीड़ितों को इंसाफ की दिशा में पहला कदम बता रही है। और वहीं केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कोलकाता हाईकोर्ट के फैसले के बाद कहा कि हमारे दिवंगत कार्यकर्ताओं के परिवारों को संदेश है कि उनके साथ न्याय होगा।
तालिबान ने अफगानिस्तान में हिंदू और सिख समुदाय को लेकर एक बयान जारी कर दिया है, जिसके चलते एकदम हिंदू और सिख धर्म के लोग अफगानिस्तान में सुरक्षित होने की बात कही गई है। यह बयान तालिबान ने काबुल गुरुद्वारा कमेटी से मिलने के बाद दिया है। और साथ ही बता दें कि अफगानिस्तान में जब से तालिबान की वापसी हुई है, अल्पसंख्यकों को अपनी सुरक्षा को लेकर काफी चिंता है। क्या हिंदू क्या सिख सभी इस समय खौफजदा हैं और तालिबान राज से दूर भागने की कोशिश कर रहे हैं। भारत ने भी अफगान में रह रहे हिंदू और सिख समुदाय के लोगों को शरण देने की बात कह दी है। लेकिन अब इस बीच तालिबान का बड़ा बयान सामने आया है। तालिबान ने जोर देकर कहा है कि अफगानिस्तान में हिंदू और सिख एकदम सुरक्षित है और यह बयान तालिबान ने काबुल गुरुद्वारा कमेटी के बाद आश्वासन दिया गया है कि अफगानिस्तान में हिंदुओं और सिख को परेशान नहीं किया जाएगा और उन्हें पूरी सुरक्षा भी मिलेगी। तालिबान संघ काबुल गुरुद्वारा की कमेटी मीटिंग की एक तस्वीर भी सामने आई है, जहां पर कई सारे तालिबानी नेता बैठे दिख रहे हैं। काबुल के एक गुरुद्वारे में तालिबान के डर के कारण 200 लोगों ने शरण ले रखी थी। इसमें ज्यादातर हिंदू और सिख समुदाय के लोग थे। कई तो ऐसे भी थे जो अब सीधा अमेरिका या कनाडा जाने का मन बना रहे थे। उन्हें तालिबान पर कोई भरोसा नहीं था। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है और बीते 24 घंटे में कोरोना के छत्तीस हजार पाँच सौ इकहत्तर नए मामले दर्ज किए गए और इस दौरान 540 लोगों की जान भी गई। कोरोना से रोजाना मरने वालों की संख्या में बढ़ोतरी जारी है। कुछ दिन से यह आंकड़ा 530 के आसपास रहता था, लेकिन शुक्रवार को संक्रमण से 540 लोगों ने दम तोड़ दिया और वहीं 36,740 संक्रमित मरीज इस बीमारी को मात देकर घर भी लौट चुके हैं और सक्रिय मरीजों की तादाद अभी भी तीन लाख तिहत्तर, तिरसठ हजार है, जो 150 दिन में सबसे कम है। और वहीं आईसीएमआर के अनुसार 19 अगस्त को अठारह लाख छियासी हजार दो सौ इकहत्तर लोगों की कोरोना की जांच की गई। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक कोरोना से ठीक होने की दर सत्तानवे फीसदी है और इससे पहले गुरुवार को कोरोना के छत्तीस हजार चार सौ एक नए केस दर्ज किए गए थे और 530 लोगों की मौत हो गई थी। और वहीं आज पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की 77वीं जयंती है। इस मौके पर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और उनके बेटे राहुल गांधी ने श्रद्धांजलि अर्पित की। दिल्ली स्थित वीरभूमि पहुंचकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पूर्व पीएम और अपने स्वर्गीय पिता राजीव गांधी को उनकी जयंती के मौके पर पुष्पांजलि अर्पित की और याद किया। और साथ ही लोकसभा और कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद समेत कई अन्य कांग्रेसी नेता भी मौजूद है। भारत रत्न राजीव गांधी की जयंती सद्भावना दिवस के रूप में मनाई जाती है।
और वहीं कार्यकर्ता इस दिन सेवा और सद्भाव का कार्य करते हैं। भारत रत्न राजीव गांधी की जयंती कांग्रेस सद्भावना दिवस के रूप में मनाती है। देश भर में ही भारतीय युवा कांग्रेस के कार्यकर्ता सद्भावना दिवस पर पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। जातीय जनगणना पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नीतीश कुमार को मिलने का समय दे दिया है और 23 अगस्त को पीएम मोदी ने सीएम नीतीश को मिलने के लिए बुलाया है और नीतीश कुमार ने पीएम मोदी के पास जातीय जनगणना कराने को लेकर सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल के मिलने का समय मांगा था। इसके बाद पीएमओ से ये सूचना आई कि, कि उन्हें बुलाया गया है और सीएम नीतीश कुमार ने इसकी जानकारी ट्वीट करके दी है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी पीएम मोदी से मुलाकात करेंगे, वो भी प्रतिनिधिमंडल में शामिल होंगे। और उन्होंने आगे लिखा कि जातीय आधारित जनगणना करने के लिए बिहार के प्रतिनिधिमंडल के साथ आदरणीय प्रधानमंत्री से मिलने का समय मांगा गया था और प्रधानमंत्री का बहुत बहुत धन्यवाद कि 23 अगस्त को मिलने का उन्हें उन्होंने समय दिया। और प्रधानमंत्री से मिलने मुख्यमंत्री के साथ राजद के अलावा कांग्रेस और लेफ्ट के नेता भी शामिल होंगे और नेताओं के नाम जल्द ही तय हो जाएंगे और वहीं बिहार बीजेपी के नेता उनके साथ जाएंगे या नहीं, यह अभी तय नहीं हुआ है। और वहीं परिवहन मंत्रालय की नई अधिसूचना के अनुसार राज्य प्रवर्तन एजेंसियों को ट्रैफिक नियम का उल्लंघन से संबंधित अपराध होने के 15 दिनों के अंदर अपराधी को नोटिस भेजना होगा। साथ ही चालान के निपटारे के इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड संग्रहित करना होगा। Ministry of road transport and highways ने इलेक्ट्रॉनिक निगरानी और सड़क सुरक्षा संशोधित मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत उन्नीस सौ नवासी के तहत जिसके तहत चालान करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों का उपयोग किया जाएगा। राज्य सरकार ये सुनिश्चित करेंगी कि ये इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को राष्ट्रीय राजमार्गों, राज्य राजमार्गों, महत्वपूर्ण जंक्शन और स्टेशन 10 लाख से अधिक की आबादी वाले मुख्य शहरों में लगाया जाए। Ministry of road transport and highways के नोटिफिकेशन में 132 शहरों का उल्लेख किया गया है जो सबसे अधिक जोखिम वाले हैं। और मंत्रालय ने यह भी कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशमेंट डिवाइस को इस तरह रखा जाना चाहिए जिससे किसी तरह की बाधा ना हो और इसमें लाइन ऑफ विजन या यातायात के सही तरीके से चलने में परेशानी पैदा ना हो।
भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार देश में आज कई राज्यों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना थी, जो कि हुई भी। और कुछ हिस्से तेलंगाना के अलग अलग हिस्सों, मध्य प्रदेश, कोंकण और गोवा के कुछ इलाके, उत्तराखंड और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी हुई। इसके अलावा झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात क्षेत्र, दक्षिण पूर्व और राजस्थान, हिमाचल के कुछ हिस्सों, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, कर्नाटक और कुछ हिस्सों और लक्षद्वीप में आज हल्की से मध्यम बारिश हुई। जम्मू कश्मीर, लद्दाख और सौराष्ट्र के साथ साथ आज कच्छ में भी हल्की बारिश हुई। और आईएमडी के अनुसार दक्षिण पश्चिमी मानसून अब देश के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र के राज्यों में हो चुका है और जिसके चलते बारिश की आशंका है। और आईएमडी ने बताया कि बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में 23 अगस्त तक भारी बारिश हो सकती है और साथ ही हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और चंडीगढ़ और पूर्वी राजस्थान में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। लिथुआनिया।